Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे सूजी और आलू से बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और चीज़ी स्नैक्स, यानी नाश्ता भी बोल सकते हैं इसे। इसे बनाना तो आसान है ही, साथ ही में ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी लगता है। और इसकी खास बात ये है कि आप इसे एक बार बनाएंगे तो इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के डीप फ्रीज में एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए ये क्रिस्पी स्नैक्स बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे लिया है मैंने एक कप बारीक वाली सूजी। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो आप सूजी को थोड़ा सा मिक्सर में पीस के भी ले सकते हैं। सूजी को मैंने एक कटोरी में निकाल के लिया है। अगर आपके पास मेजरिंग कप ना हो तो आप यहाँ पे कटोरी से भी सूजी ले सकते हैं। तो चलिए एक कप सूजी लिया है तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने एक पैन रख दी है, पैन हल्की गर्म हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून तेल। तेल गर्म होते ही इसमें ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। जैसे ही जीरा फ्राई हो जाता है इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई। हरी मिर्च को भी फ्राई करना है। यहाँ पे आपको स्नैक्स कितना तीखा पसंद है उस हिसाब से हरी मिर्च डाल सकते हैं। तो हरी मिर्च फ्राई होने के बाद इसमें डाल दिया है मैंने आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। बस चिली फ्लेक्स डालने से ज़्यादा डार्क कलर नहीं आता स्नैक्स का, इसलिए मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिया है। जैसे ही चिली फ्लेक्स फ्राई हो जाता है इसमें डाल देंगे दो कप पानी। तो यहाँ पे एक कप सूजी लिया था इसलिए मैंने दो कप पानी डाल दिया है। और ये स्वाद के अनुसार नमक, वन थर्ड टीस्पून चाट मसाला और एक मुट्ठी भर के बारीक कटा हुआ धनिया। अब ये जो मसाले वाला पानी है इसमें एक उबाल आने तक वेट करते हैं। तो ये देखिए मसाले वाला पानी उबलने लगा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे सूजी। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। जैसे ही हम पानी में सूजी डाल देते हैं सूजी सारा पानी पी लेती है, मतलब बहुत जल्दी से पक जाती है। तो यहाँ पे सब कुछ अच्छे से मिक्स करना है और जैसे ही ये मिश्रण सॉफ्ट दिखने लगता है, उपमा के जैसा बन जाएगा, तब हम गैस बंद कर देंगे। ये देखिए मिश्रण एकदम सॉफ्ट हो गया है, साथ में ये उपमा के जैसे हो गया है। तो गैस बंद करके इसको 10 मिनट तक ऐसे ही ढक के छोड़ देंगे। ध्यान रखिए गैस हमें बंद करना है। तो ये देखिए 10 मिनट के बाद सूजी हमारी अच्छे से सॉफ्ट भी हो गई है, साथ ही ये मिश्रण थोड़ा सा ठंडा भी हो गया है। तो अब हमें इसको एक मिक्सिंग बोल में या फिर परात में निकाल के लेना है। सूजी पूरी तरह से ठंडी होने से पहले ही हमें इसमें डालने हैं आलू को घिस के। तो मैंने पहले से ही दो बड़े आलू को उबाल के रख दिया था। आलू काफ़ी बड़े थे इसलिए मैंने आलू को कट करके उबाल के लिया था। बड़े आलू होते हैं ना तो इसको बिना कट करके उबाल के लिया ना तो आलू ऊपर से ही सॉफ्ट हो जाते हैं और अंदर से कच्चे रहते हैं, इसलिए मैंने बड़े बड़े आलू थे तो उसको कट करके उबाल के लिया था। तो ये देखिए दो आलू मैंने इसमें ग्रेट करके डाल दिए हैं।
अब जितने भी मसाले डालने थे वो मैंने सूजी में ही डाल दिए थे, इसलिए यहाँ पे इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बस इसको अच्छा सा मसल मसल के डो के जैसे सॉफ्ट करके लेंगे, जैसे रोटी या पराठे के लिए डो बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। इसको ऐसे मसलते हुए डो के जैसे बना के लेते हैं ना, तो इसमें अपने आप चिकनापन आ जाता है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा सा सॉफ्ट और नरम डो तैयार है। तो अब मैं इसे साइड में रख देती हूँ और इसमें मैं चीज़ डाल रही हूँ, इसलिए यहाँ पे मैंने चीज़ को ऐसे क्यूब में कट करके लिया है। ज़्यादा बड़े भी क्यूब नहीं है और बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं है। तो अब हमें हाथ पर थोड़ा सा तेल लगाना है और ये जो सूजी और आलू का हमने डो बना के रख दिया था उसमें से छोटा सा पोर्शन लेंगे और एक छोटा सा बॉल बनाएंगे। जब हम इसका बॉल बनाएंगे तब हमें इसको जैसे पराठे के लिए लोई बनाते हैं ना, उस तरह से इसको अंदर से कटोरी का शेप देंगे और चीज़ रख के इसको ऊपर से सील कर देंगे। सील करने के बाद फिर से इसको बॉल की तरह शेप देंगे और ये देखिए हमारा चीज़ वाला एक बॉल तैयार है। और एक बना के दिखाती हूँ मैं। तो शुरुआत में छोटा सा एक बॉल बनाएंगे, उसके बाद इसको अंगूठे से अंदर की साइड प्रेस करते हुए कटोरी का शेप देंगे, फिर सेंटर में रख देंगे चीज़ और ऊपर से सील करके फिर से अच्छा सा बॉल जैसा शेप देंगे। तो बस इसी तरह से मैं सारे बॉल्स बना के लेती हूँ। तो ये देखिए सिर्फ 1 कप सूजी और 2 आलू डाल दिए थे, उसमें कितना सारा स्नैक्स बना है। अब इसे ना आप एयर टाइट कंटेनर में भर के डीप फ्रीज में रख सकते हैं। इसे आप 1 महीने तक स्टोर कर सकते हैं। जब भी मन करे कुछ चटपटा या फिर स्नैक्स खाने का, तब आप इसको बस फ्रिज से निकालें और फ्राई करके सर्व करें। तो मैंने थोड़े बहुत बॉल फ्रिज में रख दिए हैं और बाकी के फ्राई करूंगी। तो गैस पर रख दी है मैंने एक कढ़ाई, स्टील की कढ़ाई थी तो कढ़ाई बहुत जल्दी गर्म भी हो गई है। तेल हमारा अच्छा गर्म हो गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे बॉल्स। तो एक सारे बहुत से बॉल मैंने झारे के ऊपर रख दिए थे, एक साथ ही सारे बॉल्स इसमें डाल दिए हैं। जैसे ये स्नैक्स तेल में फ्राई होने के लिए डाल देंगे उस, उसी टाइम हमें इसको नहीं चलाना है। 1-2 मिनट तक या फिर हल्का सा कलर चेंज होने तक इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, नहीं तो ये बॉल्स तेल में डालते ही आप उलट पलट करने लगोगे तो ये झारे को या फिर कढ़ाई को चिपक जाता है। तो ये हल्का सा कलर चेंज होने के बाद हम इसको उलट पलट कर देंगे और फिर से 2 मिनट तक या फिर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक ऐसे ही छोड़ देंगे। मतलब इसको बार-बार चलाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए इसका बहुत ही अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ गया है। इसको मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई किया था। तो अब हम इसको निकाल के लेंगे। तो सेम प्रोसेस के साथ हम दूसरी बैच भी फ्राई करेंगे। पहले झारे से हम इसमें एकदम से बॉल डाल देंगे। जैसे ही तेल में बॉल डाल देते हैं उसी टाइम हमें इसको नहीं चलाना है, हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसको उलट पलट कर देंगे और फिर से 2-3 मिनट तक या फिर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक छोड़ देंगे।
और जैसे इसका गोल्डन सा कलर दिखने लगता है तब हम इसको निकाल के लेंगे। तो ये हमारे सूजी और आलू से बना हुआ बहुत ही क्रिस्पी, टेस्टी और चीज़ी स्नैक्स तैयार है। इसमें जो चीज़ डाला था वो कितना अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो आप भी इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। Thank you so much for watching my video.